दोस्तों नमस्कार, स्वागत है चैनल Organic Farmer में। मैं हूं आपका किसान दोस्त Nitin Kajla. और भाई बड़े दिनों से मैं परेशान था, घर से निकल नहीं पा रहा था, तो आज आ गया हूं मैं भाई अमरदीप जी के यहाँ पे। अमरदीप जी का पूरा परिचय भी आपसे कराऊंगा और क्या-क्या खेती आप देख लो चारों तरफ बागबानी में इन्होंने एंट्री मारी है और क्या खूब एंट्री मारी है, ज़बरदस्त तरीके से। ये इनके दो ढाई साल के पेड़ लगाने के बाद दो ढाई साल हुआ है और इस साल इन्होंने थोड़ी इसमें फ्रूटिंग भी ली है, उसके बारे में भी पूरी जानकारी बताएंगे और आगे क्या प्लान कर रहे हैं अचार वगैरह का, उसके बारे में भी बताएंगे। बीच बीच में अरहर के देखो कितना बड़ा पेड़ है, अरहर की भी प्लांटिंग करी है, ये देसी अरहर है ब्रांचिंग वाली, तो और साथ में हल्दी भी है। तो इन सब चीज़ों के बारे में अमरदीप भाई से जानेंगे। तो अमरदीप भाई, एक तो आपका परिचय देना और ये बताना आपको कहाँ से प्रेरणा मिली और कब ये आपने शुरू किया, कितनी ये जगह है।
जी।
जी भाई।
जी, मेरा नाम अमरदीप है, गांव पनवाड़ी, ज़िला मेरठ से मैं बिलोंग करता हूँ।
हम्म
और जी मैंने सबसे शुरू में हरिद्वार आपके साथ में ही एक शिविर करा था।
जी। हाँ, पालेकर जी का शिविर हमने किया था दोनों ने
हाँ जी, दो हज़ार पंद्रह में।
सत्रह में, पंद्रह में था वो।
हाँ, 2015 में हमने किया था।
अच्छा ठीक है।
और उसके बाद से ही थोड़ी प्रेरणा में थी कि जैविक की तरफ मेरा रुझान ज़्यादा बढ़ा था, तब से ही शुरू करी।
हम्म।
आते के साथ ही जो मैंने थोड़े से प्रयोग करे वो विफल रहे, फिर आपसे पूछ पूछ के थोड़ा सा ठीक किया।
हम्म। हाँ।
उसके बाद ये आ, करीब दो साल पहले, मतलब मई 2018 में हमने ये बाग, ये अपना बाग लगाया था, बागवानी में एंट्री करी थी।
हाँ। जी।
नींबू का बाग ख़रीदा था, ये कागजी नींबू है देसी।
जी।
और उसमें बीच बीच में हमने जो बाग के बीच में हमने और भी कई सारी फसलें ली हैं, प्याज कई बार ली और ये सरसों, हल्दी वगैरह हम बीच में लेते हैं इसमें।
हम्म। ठीक। अरहर भी आपने लगाई है।
अरहर भी लगा रखी है और गन्ना भी हम ऑर्गेनिक करते हैं थोड़ा सा।
जी। हाँ, ये पीछे जो गन्ना दिख रहा है भाई का, ये कंप्लीट ऑर्गेनिक है। इसके ऊपर एक अलग से वीडियो बनाएंगे, देखना आप इससे अगली वाली वीडियो।
जी।
तो अमरदीप भाई, जैसे आपने ये नींबू किया, कागजी नींबू किया, देसी कागजी, तो कैसा अनुभव रहा आपका इसको लेके?
हम्म।
बढ़वार किस तरह की है और बाज़ार कैसा है कागजी नींबू का? क्योंकि बताते हैं कागजी नींबू का बहुत अच्छा रेट मिलता है किसान को, और क्योंकि अब तो खैर कोरोना काल चल रहा है, आपसे मैं चर्चा कर रहा था, बहुत कम आपने खैर ठीक रेट में बेच लिया, दूसरे किसानों का दो दो तीन तीन रुपए किलो में नींबू रहा।
हम्म। हम्म।
तो आपने किस तरह से प्लानिंग करी कि ठीक रेट आप ले पाए जल्दी तुड़ाई करके?
हाँ।
और बाकी ये वैरायटी देसी कागजी नींबू का आपका कैसा अनुभव रहा, कीड़े वगैरह को लेके, खाद वगैरह को लेके? आप खाद क्या देते हो इसमें और किस तरह से इसकी सुरक्षा करते हो वो भी बताओ, कीटों से कैसे बचाते हो?
आ, खाद का तो ये है कि जो इसमें दो तरह का खाद मैं देता हूँ।
हम्म।
एक तो आ, जो घन जो घन जीवामृत जैसे बोलते हैं, उस वही थोड़ा सूखा गोबर लेके और उसमें जीवामृत मिला के और वही जो है पेड़ों के नीचे उस मतलब सारे खेत में मैं तो फैला के उसी को देता हूँ।
हाँ जी। हाँ। बहुत बढ़िया। हाँ, खेत भी काफ़ी मिट्टी में भुरभुरापन भी है, साथ ही साथ मैं देख रहा हूँ कि केंचुओं का काफ़ी एक्टिविटीज़ इसमें दिख रही है।
जी।
जी भाई, तो अच्छा, और जीवामृत पानी में भी देते हैं?
पानी के साथ में जब भी पानी मिलाते हैं तभी उसके साथ में जीवामृत भी देते हैं।
बहुत ही बढ़िया, बहुत बढ़िया। क्या इसके आप जड़ों के पास में मल्चिंग भी करते हैं थोड़ा बहुत, जैसे गन्ने की पत्ती मिल जाए या इस तरह की करना चाहते हो?
जी जी जी, वो वो जब इसकी कटिंग होती है, अभी तो इसका मैंने कटिंग नहीं करी, अब जैसे अगस्त का लास्ट का सीज़न है, मतलब लास्ट आएगा तो इसमें मैं इसकी कटिंग करूँगा, तो इसकी कैनोपी सही तरीके से तैयार करके तब इसकी मल्चिंग होगी।
हाँ। हाँ। ठीक है। हाँ, अभी तो बरसात में ये पूरा डोल रहा है पेड़, लेकिन पेड़ बहुत अच्छा आपने बढ़ाया है।
हाँ। <laughs> हाँ।
दो साल का आप बता रहे हो लगभग वो।
दो साल में मैंने दो साल इसमें फ्रूटिंग तो पहले साल ही आ गई थी, मतलब वो आ गया था फूल पहले साल ही आ गया था।
जी। हाँ।
दो साल मैंने इसका वो तोड़ना पड़ा, फूल तोड़ना पड़ा।
तो फूल तोड़ा आपने ताकि पौधा ग्रो करे अच्छे से।
हाँ, पौधा ग्रो करे, और पौधे को ग्रो करने के हिसाब का ये था हिसाब के इस साल एक पौधे से मुझे करीब 20 से तीस किलो मुझे अच्छा वो मिला उत्पादन, जो थोड़ा ठीक।
हाँ। हाँ, तो अभी तो ये प्लांट बढ़ने वाला है काफ़ी ज़्यादा, तो पचास किलो तक आराम से जाएगा और बाद में तो फिर मैंने देखा है सौ सौ किलो तक किसान का देसी कागजी की उपज ले लेते हैं।
हाँ। हाँ। हाँ, ये तो है। और जो इसमें हम शुरुआत में मतलब अप्रैल मई, अप्रैल और मई में अगर हमने इसकी फ्रूटिंग ले ली तो उसका रेट बहुत बढ़िया मिल जाता है।
हाँ।
शुरुआत में मैंने अप्रैल मई में भी लिया, वो करीब चालीस से पचास के रुपये के रेट में भी गया, जो मैंने मतलब उसको ना दे करके, जो मंडी में ना दे करके, जो पैकार आते हैं सब्जी वाले, उनको यहीं से दे दिया।
हम्म। जी। हाँ। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत अच्छा। हाँ, तो उनको भी मंडी टैक्स नहीं चुकाना पड़ा, एजेंट का कमीशन नहीं चुकाना पड़ा और ना आपको ये दोनों चीज़ें चुकानी पड़ी।
हाँ,
दोनों को सही रेट मिल गया, आपको दो रुपये फालतू मिल गए, उसको दो रुपये कम मिल गए।
कम मिल गया। हाँ,
बहुत बढ़िया भाई। अच्छा, इसको जैसे कीड़ा आता है या कोई रोग आता है, उसको बचाने के लिए स्प्रे करने के लिए कोई चीज़ आप इस्तेमाल करते हैं?
देखिए स्प्रे मैं इसमें जो जीवामृत हमारा बनता है उसी के अंदर जो भी जितना भी हमारा वेस्ट होता है, मतलब नींबू वेस्ट हो गया, हमने सब्जी थोड़ी बहुत हम घर के लिए लगाते हैं उसका वेस्ट हो गया, वो सारा का सारा हम उसी में डालते हैं और उसको छान करके उसी का मैं स्प्रे करता हूँ।
हाँ। हाँ। ठीक है। हाँ। हाँ।
बाकी का
तो एक तरह से आप उसका प्रोटेक्टिव हार्मोन जैसा बना लेते हैं।
हाँ, बाकी इसमें एक बार मैंने जो है आ, उसका एक बार थोड़ा फल पे थोड़ा चमक के लिए थोड़ा सा सुहागे का और हाँ बोरोन का, और एक बार मैंने जो है सिरके का स्प्रे स्प्रे किया है।
हाँ। बोरोन का, हाँ। बहुत बढ़िया। सिरके का तो बहुत अच्छे रिजल्ट बताते हैं किसान, गन्ने का सिरके का बहुत शानदार रिजल्ट है।
बहुत बेहतरीन जी। जब फ्लावरिंग, हाँ जब फ्लावरिंग थी इस पर, थोड़ा सा फ्लावरिंग मतलब फूल थोड़ा झड़ रहा था तो मैंने तब किया था।
हाँ। हाँ।
उस पर जब मैंने किया उस पर स्प्रे तो अचानक से ही इतनी मधुमक्खी इस पर आई <laughs> कि बहुत भयंकर।
हम्म।
यहाँ आते थे तो वैसे ही महाड़ की मक्खी बस चिपट गई।
हाँ, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया।
हाँ।
तो ये
बहुत शानदार भाई। और अभी क्या प्लान है इसमें, जैसे ये बीच की खाली पड़ी हुई है तो इसमें क्या आगे की क्या प्लानिंग आपने करी हुई है?
अभी इसमें जो मैं कंद लगाऊंगा, मतलब जैसे मूली है और सलगम गाजर वगैरह ये लगाऊंगा इसमें पूरे दो।
अच्छा, जैसे मूली है, गाजर है। हाँ, तो जोत के और रिज बना के उसके ऊपर लगाएंगे डोलियाँ निकाल के।
हाँ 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 हाँ।
बहुत बढ़िया भाई, बहुत बढ़िया। अच्छा, बाजार भाव अ, कैसा मिल जाता है नींबू का आप, आपके हिसाब से जो आपने बेचा ये क्या क्या रेट बिका मंडी में? ऑर्गेनिक की बात तो बाद में करेंगे, तो नॉर्मल भाव जो मिला आपको मंडी में वो क्या रेट आपका रहा इसका?
जी जी। देखिए मंडी का रेट मुझे तो मंडी में तो लग, इस बार लॉकडाउन की वजह से थोड़ा कम रहा, बहुत बुरा हाल रहा, लेकिन फिर भी मुझे बीस रुपये बाईस रुपये का रेट मुझे मिल गया।
बहुत बुरा हाल था। अच्छा, ये छोड़ कितने पेड़ हैं? चालीस पचास पेड़ होंगे आपके पास, कितने हैं ये?
ये बावन पेड़ है जी।
बावन पेड़ हैं। तो इनसे पहले साल में ही जो आपने फ्रूटिंग ली है ये,
बावन में से मेरे दो पेड़ ख़त्म हो गए थे, पचास ही रह गए।
तो पचास पेड़ हैं।
हाँ,
तो आ, कितना कुल इसमें उत्पादन आपको मिल गया ये इस साल में?
मुझे करीब दस क्विंटल।
दस क्विंटल, तो बढ़िया है।
और उस, जी उसमें थोड़ा ख़राब भी मुझसे हो गया था।
अच्छा, और अचार वगैरह बनाने की क्या प्रोग्राम है भाई, क्या प्लानिंग है?
जी अभी मैं यही देख रहा हूँ कि मंडी का भाव तो देखो सही है नहीं, तो अगर हम यही है कि किसान को फिनिश प्रोडक्ट बनाना ही पड़ेगा।
हाँ जी,
तो अगले साल से मतलब जैसे ही फ्रूटिंग आएगी तो हम अचार पे काम करेंगे, अपने अचार घर का बना करके खुद की मार्केटिंग घर से ही शुरू करेंगे।
हाँ ठीक है, हाँ बहुत बढ़िया भाई, बहुत बढ़िया। चलो, बहुत बहुत शुभकामनाएं भाई आपको, और बहुत अच्छे से आपने इसको मेंटेन करा हुआ है, कैनोपी आप मेंटेन करेंगे इसकी अगस्त लास्ट में।
हम्म।
अच्छा, जैसे आप मुझसे बता रहे थे कब करनी चाहिए नींबू की कटिंग ताकि अच्छी फ्लावरिंग मिले, अच्छी फ्रूटिंग मिले?
अच्छी फ्रूटिंग के लिए तो जी समय यही है कि जो अगस्त का आखिरी का हफ्ता होता है उसमें अगर हम इसकी कटिंग करेंगे तो इसमें हम उसका सर्दियों का फल ना लेकर के जो हमारा जो सीज़न का फल आएगा तो उसमें बहुत बेहतरीन हमें इसका मतलब अच्छे टाइम पे हमें फ्रूट फ्रूटिंग मिलेगी, प्रोडक्शन भी मिलेगा और टाइम हमें अच्छा मिलेगा।
हाँ। हम्म। हाँ। हाँ। प्रोडक्शन भी अच्छा आ जाएगा, प्लस रेट भी अच्छा मिल जाएगा।
जब जिस टाइम हम मतलब नींबू का रेट अच्छा होता है वो टाइम हमें जो है इसकी तुड़ाई का मिल जाएगा।
हाँ। बहुत बढ़िया। अच्छा, जैसे आप साल भर की अगर कैलकुलेशन करें इसमें तो 50 पेड़ों के बीच में अगर साइड क्रॉप की बात करें हम, सह फसल से क्या कुछ उत्पादन या आमदनी आपको हो जाती है इसमें?
हम्म। आ, सह फसल से तो ये पिछले साल मतलब जो इस साल जो हमने वो लिया था करीब इसमें दस क्विंटल के आसपास या उससे भी ज़्यादा थोड़ी दस बारह क्विंटल हमने प्याज ले ली थी इसमें।
हाँ। हम्म। बहुत बढ़िया भाई, बहुत बढ़िया।
हाँ, उसमें प्याज ली, फिर सरसों ली, वो तो घर में ही इस्तेमाल हो रही है हमारे।
जी जी जी। बहुत बढ़िया भाई। तो जो नींबू की किसानी करने जा रहे हैं किसान, उन लोगों के लिए आपका क्या संदेश है, किस तरह से वो जैविक करके और मार्केटिंग कैसे कर पाएँ ताकि मंडी वंडी के चक्कर में ना फंसा जाए और अच्छे से किया जाए?
देखो जी, सबसे अच्छा तरीका तो ये है कि हम जैसे किसान जो हैं थोड़ा शर्म में ज़्यादा मर रहे हैं आजकल।
हम्म।
क्या है कि हमने कर दिया, हम बेचने में हमें शर्म आ गया, तो ये तो शर्म तो देखो हटानी पड़ेगी।
हाँ। बिल्कुल।
जिसके जिसने करी शर्म उसने फुट्टे करम बढ़िया <laughs> वो तो वो तो हटाना पड़ेगा जी हमें।
फुट्टे गरम। सही बात है भाई, बिल्कुल सही बात है। हाँ, तो देखा किसान भाइयों, मैं अक्सर जैसे कहता हूँ कि किसान की जो ज़िंदगी है वो एक तरह से लंबी कूद वाले रेसर की तरह, जो लंबी कूद के खिलाड़ी होते हैं ना, उनकी तरह हमारी ज़िंदगी है कि आपने देखा होगा वो लाइन पे आके जंप मारता है। हम किसान क्या करते हैं कि लाइन तक तो पूरी मेहनत करते हैं, उगाने तक तो पूरी मेहनत करते हैं, बढ़िया गन्ना कर लेते हैं, बढ़िया नींबू, बढ़िया सब्जी कर लेते हैं, लेकिन जहाँ जंप मार के हमें आगे होना होता है, जहाँ पे असली हमें ये मिलना होता है, उसका रिवार्ड मिलना होता है, वो जंप हम ना मार के, के अपना प्रोड्यूस किसी व्यापारी को दे देते हैं और वो उससे मुनाफा कमाता है। लेकिन अमरदीप भाई ने सोचा है कि वो जंप भी हम खुद ही मारेंगे और एक अच्छा मुनाफा शुद्ध भोजन दे के लोगों को उससे कमाना शुरू करेंगे और बहुत जल्दी आपको अमरदीप भाई का अचार भी खिलवाएंगे।
बिल्कुल। बिल्कुल।
जल्दी आ जाएगा, पूरी जानकारी आपको दूंगा। तो भाई वीडियो अगर अच्छी लगी है तो लाइक करना, शेयर कर दिया करो यार, लाइक करके चले जाते हो। और जिन साथियों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब कर लो। और जल्दी मिलते हैं फिर अगली वीडियो में गन्ने की वीडियो के साथ। जल्दी आपसे जुड़ता हूँ। नमस्कार, धन्यवाद।
नमस्कार।